ट्रांस्पोर्ट टीवी की नई पेशकश है ट्रांस्पोर्ट मॉल जो के गाड़ियों का बीमा करवाने के लिए सबसे सही जगा है तो बीमा के लिए वट्सेप करें गाड़ियों के नंबर 9831, 9831 पर दोस्तो गाड़ियों की हाइट ये है मुद्दा आज की इस ग्राउंड रिपोर्ट का और गाड़ियों की जो हाइट है ये एक बहुत ही पेचीदा मुद्दा है इसके उपर स्टोरी देना और इसको समझना दोनों चीज़े मुश्किल है और सबसे मुश्किल है जो हाइट को लेके चलान होते होने भरना तो ये सारी चीज़ें आज की स्टोरी में हम कवर करने की कोशिश करेंगे ध्यान से सुनियेगा हम अमीद है कि ये जानकारी आपके लिए लापकारी साबित होगी अब इसकी जो फाइनल नोटिफिकेशन है वो आई है 26 जून 2020 को असल में जो में बदलाव इसमें किया गया है वो रूल नमबर 93 सेंटरल मोटर वेहिकल रूल्स का उसको बदल दिया गया है बिल्कुल नया रूल 93 ला दिया गया है और काफी जादा चेंजिस डैमेंशन के अंदर कर दी गई है वैसे तो इसका जो ज़ादा relevance है वो वहाँ निरमाताओं के लिए है असमें थोड़ी-थोड़ी जो हैं dimensions बढ़ा दिगी है किसी के इसमें length बढ़ा दी, किसी में width बढ़ा दी, किसी में height बढ़ा दी है वो इसलिए सरकार का ये कहना है कि इसे अब इंटरनेशनल जो मापदंड हैं उनके साथ एकसार कर दिया है उसके साथ तो उसमें फाइदा होगा वहाँ निर्माताओं कम्पनियों का जो के भारत के लिए भी प्रोडक्ट बनाती हैं और यहां से एक्सपोर्ट भी करती हैं उन वो भी इससे परवावित होंगे उनको भी इसका पड़ेगा क्या पड़ेगा मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ उससे पहले आप यह समझ लें कि जो भी मैं अब लेंथ विर्थ हाइट आपको बताने जा रहा हूं जिन गाडियों की जिस केटेगरी आफ वहिकल्स क की वो अधिक्तम कैटेगरी है मैं कहना यह चारा हूँ आप पहली एक्सम से समझ जाएंगे एन कैटेगरी के जो आन है जो माल्ड होने वाले वाहन है उसमें केटेगरी है n1 यह कौंसे वहान होते है n1 वाले जिसमें दो एकसल होते हैं काग एक पीछे और जिसका जो gbw है वो जादा से जादा साड़े तीन टन होता है। उससे नीचे वाले जितने वाहन हैं वो N1 केटागरी में आते हैं और इन वाहनों की जो अधिक्तम length, width और height है वो screen की उपर आप देख सकते हैं। जो ये वाहन है दो एक्सल और साड़े तीन टन से कम उनकी जो चड़ाई है वो 2.6 meter यानि के लगबग साड़े 8 feet length जो है इनकी वो साड़े 6 meter और लगबग height जो है 21.3 feet और जो height है वो 3 meter और feet के अगर देखें तो लगबग 10 feet उनकी height हो सकती है जादा से जादा अब इसके अंदर जो उल्जन है वो क्या है उल्जन ये है कि साड़े 3 ton बोल दिया गया साड़े 3 ton के अंदर ही वहत variety है वाहनों की एक तो माल लिजे टाटा Ace आजाता है जिसकी जो GBW लगबग 1500 के करीब है 1500 किलो 10 ton जिसे हम बोल देते हैं और वहीं पर महिंदरा pickup जो गाड काटेगरी में आते हैं कहना मैं चाहरा हूं इसलिए कि यह डिमेंशन दी है इसी वजह से मैं कहे रहा हूं कि सीधा सीधा आपको नहीं है क्योंकि यह अधिक्तम सीमा दे दी गई है अगर किसी ने गाड़ी बनानी है टाटा ने लेलेंड ने या किसी और कंपनीने तो उनके आपके पास ट्रेलर गाड़ी है जिसे हम ट्रेक्टर ट्रेलर बोल देते हैं उसके अंदर में अगर आपको बताऊं तो दो तरह का ट्रेलर होता है बारत में एक सेमी ट्रेलर होता है और एक कंप्लीट ट्रेलर होता है सेमी ट्रेलर और ट्रेलर में फरके होता है कि सेमी ट्र ट्रेलर ऐसा है जो ट्रेक्टर के बिना भी जो आगे वाले ट्रक के बिना भी सड़क पर खड़ा हो सकता है उसे हम कंप्लीट ट्रेलर बोलते हैं और दोनों की जो हाइट में वो अंतर हैं अगर सेमी ट्रेलर आपके पास तो उसकी जो हाइट है वो अब जो है बढ़ा कर 3.8 स चार मीटर कर दी गई है जो कि अगर फुट में हम कंवर्ट करेंगे तो 13.12 फीट यह बनती है और उसी तरीके से अगर आपकी कंप्लीट ट्रेलर है आपके पास या फिर बंद बोड़ी है ट्रेलर के उपर तो पहले जो हाइट थी वो 4.2 मीटर थी अब बढ़ा कर कर दी ग जा रहे हैं 15 फीट जिसके हम बात करें 14.8 यह ट्रेलर और जो बंद बोड़ी ट्रेलर है उनके लिए है और इसके बाद एक और कैटागरी आ जाती है जिसे हम आटो कैरियर बोल देते हैं जिनके अंदर टू विलर जो नए होते हैं और कारे होती उनको ट्रांस्पोर्ट किय गया आता है तो उनके लिए थोड़ा से एक एक्स्ट्रा मार्जन दिया गया है उसके अंदर जो हाइट है वो अब 4.75 मीटर तक जा सकती है जो के पहले 4.5 तक थी तो इसमें जो अगर हम फुट में कनवर्ट करें 15 फीट से जादा चली जाती है लगवाग 15.58 फीट इसकी जो है अब हाइट हो सकती है तो इस के टेगरी के जो वहान है उनको इमीजेटली इसका फैदा मिल जाएगा जो गाड़ी मालिकों की में बात कर दो और इसी तरह से जो ट्रक लाइव स्टॉक होते है यानि के जानवरों की ढ़वा डुलाई करते हैं और जो कंस्ट्रक्शन क्यूपमेंट है उसकी भी जो अब हाइट है वो चार पॉइंट पचातर मीटर कर दी गई है यानि के लगबग साड़े पंदरा फीट तो इस नोटिफिकेशन के बारे में तो जानकारी मैंने आपको दे दी लेकिन असल मुद्दा यह है कि जो हाइट के हमारे चलान हो रहे है तो उस केस में हर जो गाड़ी मालिक है वो यह जानना चाता है कि आखिरकार मेरी गाड़ी की सही हाइट कितनी होनी चाहिए लोड उसमें डालने के बाद कई अपरेटर्स के हमें फोन आये जिनोंने बताया कि सर 20-20 साल से इस काम के अंदर हैं 20-20 गाड़ियां भी हमारे है लेकिन आज तक यह नहीं बता चला कि मुझे हाइट गाड़ी में डालनी कितनी है हाइट मेरी होनी कितनी चाहिए तो यह जो सवाल है बहुत इंपॉर्टन है लेकिन इसका जवाब बहुत मुश्कल है ट्रांस्पोर्ट टीवी की टीम ने काफी मेहनत की कि हम आपको एक- कई कंपनियां मैं नाम नहीं लोगा लेकिन जितने बड़े वहां निर्माता है उनके बड़े बड़े जो पोजीशन पर लोग हैं उनको हमने फोन किये पूछा के सर आपके जो लगलग मॉडल है उनकी हमें एक लाइट की लिस्ट भेज दें तो हमें हरानी हुई कि बड़ हिनत नहीं करना चाहते हैं तो यहां पर समझ में यह नहीं आ रहा कि जिस गाड़ियों के चलान किये जा रहे हैं उसकी गाड़ी माले को खुद पता ही नहीं को इसे बता ही नहीं रहा कि उसकी हाइट कितनी होनी चाहिए और यह तो मैं मानने को त्यार ही नहीं कि किसी जिबूर हैं चलान भरने के लिए तो एक solution में यहाँ पर बताना चाहूंगा आपको और उससे पहले सरकार को सरकार को सरकार को तो solution यह है कि सर जब वो आर्सी आप लोग देते हो ट्रांसपर भाग जो हमारे उसके अंदर बहुत सारी इंफर्मेशन रहती है अर्जिस्ट्रेशन कब हुई गाड़ी के manufacturing year क्या है गाड़ी का number क्या है body type क्या है रंग को हंसा है GBW क्या है तमाम जानकरियर है उसमें एक चीज़ और एड़ कर दो आर्टी ओधिकारी खड़ा है उसके भी बसकी बात नहीं है कि वह सारी जो वहानों की detail अपने पास रखे तो उसके लिए इसानी हो जाएगी वह सिंपली यह करेगा कि आर्थी आपकी देखेगा और उसके बाद एक measuring tape से माप लेगा कि कितनी height है और पता चल जाएगा कि height है over height है या नहीं है एक तो यह सबसे असली solution तो इसका यह है दूसरा solution यह है कि जब आप गाड़ी खरीद रहे है ना उस समय dealer को आप जो भी कहेंगे वो करेगा जब गाड़ी खरीद ली तो वह बात सुनेंगे नहीं तो आप अपने dealer को यह बोलो कि मैं गाड़ी तब खरीद जारी करती है एक पत्र हम वैसा आपको दिखाते हैं यह लंबा चौड़ा पत्र है एक थ्री वीलर है कोई और उसका यह दिया गया है इसके अंदर और यह हमने किसी हमारे एक motor vehicle inspector है जानकर उनसे हमने यह प्राप्त किया है तो उन्होंने भी बताया कि एक गाड़ी की एक ए तो इसलिए मैं कहा रहा हूं कि दो ही solution है जान तो RC paper सरकार लिखे और दूसरा solution है कि जब आप गाड़ी खरीद रहे हैं तो अपने dealer को बोलें कि मुझे जो ARAI का letter जारी होता है वो लेके दे तब ही मैं गाड़ी खरीद दूगा और उसकी copy जो है वो आप अपनी गाड़ी म में रखें और ट्रांस्पोर्ट टीवी के के लिए भी संबब नहीं है कि तमाम जो मॉडल है एक-एक मॉडल का जो हमें डॉकुमेंट प्रक्यूर करें और आपको चैनल के जरीयत दें जहां तक राजस्तान में ओवर हाइट के चलान की बात है तो वहां पर कोई अलग निय है जो पूरे देश में नियम है वही है और हाइट में जैसे मैंने ट्रेलर के केस में बताया थोड़ी सी रियायत ही मिली है कम नहीं हुई है हाइट किसी विवान की और ना ही राजस्तान ने कोई ऐसा नियम बनाया है वहां पर चलान ज्यादा क्यों हो रहे हैं वो सिर्फ आ ट्रांस्पोर्ट टीवी पर हमें हर रोज धेरों ऐसे केस मिलते हैं जहां पर एक एजेंट ने सस्ती पॉलिसी के नाम पर गाड़ी मालिक के साथ फ्रॉड किया है लेकिन इसके बारे में पता चलता है क्लेम के समय और अगर क्लेम की नौबत ना आये तो पता भी नहीं चलत इसी लिए दोस्तों ट्रांस्पोर्ट टीवी लाया है ट्रांस्पोर्ट मॉल जो गाड़ियों का बीमा करवाने के लिए सबसे सही जगा है तो बीमा के लिए वट्सैप करें अपनी गाड़ियों के नंबर 9831, 9831 पर आप भरोसा कर सकते हैं हम पर ट्रांस्पोर्ट टीवी जानकारी लापकारी